मंत्री नरेंद्र मोदी अभी इंडिया न्यूस पर लाइव हैं। देवियों और सज्जनों नमस्कारम। उत्सवों के इस माहूल में आज तेलंगाना और आंद्रवदेश को एक भव्य उपहार मिल रहा है। एक्सप्रेस एक तरह से तेलंगाना और आंद्रवदेश की साजा संस्कृती और साजा विरासत को जोडने वाली है। में तेलंगाना और आंद्रवदेश के लोगों को विशेश कर इन राज्यों के मध्यमवर्ग को, निम्न मध्यमवर्ग को, उच्य मध्यमवर्ग को, बंदे भारत ट्रेन की बहुत बहुत बधाई देता हूँ। साथियों, आज सेना दिवस भी है, हर भारतिय को अपनी सेना पर गर्व है, देश की रक्षा में, देश की सिमाओं की रक्षा में, भारतिय सेना का योगदान, भारतिय सेना का शावर्य अतुल्निय है, मैं सभी सैनिकों को, पूर्व सैनिकों को, उनके परिवारों को, बहुत बहुत बधाई देता हूँ। साथियों, इस समय पॉंगल, माग भी हूँ, मकर संकरांती, उत्तरायन पर्वों का भी, उल्लास चारों तरफ नजर आ रहा है। जैसे देश के प्रमुख दिवस, प्रमुख परव, आसे तु हिमाचल कश्मीर से कन्याक मारी, अटक से कटक, देश को जोडते हैं, हमें जोडते हैं, एक भारत, स्रेष्ट भारत की भव्य तस्वीर हमारे मन-मंदिर में प्रस्तूत करते हैं, वैसे ही भारत ट्रेन भी अपनी गती से, अपनी यात्रा से, जोड़ने का, समझने का, जानने का अउसर देती हैं, बंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेन भी, एक राष्ट के रुप में, हमारी साजा संस्कृती, हमारी आस्था को भी जोडती हैं, ये जो नई ट्रेन शुरू हुई है, ये हाइदराबाद, वारंगल, विजय वाड़ा, और विशागापट्नम जैसे शहरों को जोड़ेगी, आस्था और परियाटन से जुड़े, कई महत्वपुन स्थान इस रूट में पढ़ते हैं, इसलिए बंडे भारत एक्सप्रेट से स्रद्धालूओं और परियाटकों को भी बहुत लाब होगा, इस ट्रेन से स्रिकंद्राबाद और विशागापट्नम के बीच लगने वाला समय भी अब कम हो जाएगा, भाई और मैंनों, बंडे भारत ट्रेन इसकी एक और विशेस्ता भी है, ये ट्रेन नए भारत के संकल्पों और सामर्त का प्रतीख है, ये उस भारत का प्रतीख है, जो तेज बदलाव के रास्ते पर चल पड़ा है, ऐसा भारत, जो अपने सपनों, अपने आकांशाओं को लेकर अधीर है, हर हिंदुस्तानी अधीर है, ऐसा भारत, जो तेजी से चल कर अपने लक्ष तक पहुँचना चाहता है, ये बंदे भारत एक्षप्रेस, उस भारत का प्रतीख है, जो सब कोच स्रेष्ट चाहता है, उत्तम चाहता है, ये बंदे भारत एक्षप्रेस, उस भारत का प्रतीख है, जो अपने हर नागरित को बहतर सुमिधाई देना चाहता है, ये बंदे भारत एक्षप्रेस, उस भारत का प्रतीख है, जो गुलामी की मानसिक्ता से बहार निकल कर, आत्म निर्वरता की तरब बढ़ रहा है, साथियों, आज देश में, बंदे भारत को लेकर, जिस तेजी से काम हो रहा है, वो भी ध्यान देने वाली बात है, ये सिकंदराबाद विशागा पंटनम बंदे भारत, दो हजार तेईस के वर्स की पहली ट्रेन है, और आपको खुशी होगी, हमारे देश में, पंदरा दिनों के भीतर, ये दूसरी बंदे भारत ट्रेन दोड रही है, ये दिखाता है, कि भारत में कितनी तेजी से, बंदे भारत अभ्यान, पट्रियों पर तेज गती से दोडता हुआ, जमीन पर बदलाव को मैसूस कर रहा है, बंदे भारत ट्रेन भारत में ही डिजाइन हुई, और भारत में ही बनी, देश की ट्रेन है, इसकी रप्तार के, कितने ही विडियो, लोगों के दिल और दिमाग में, सोल्सेल मिडिया में भी पूरी तरह चाये हुए हैं, मैं एक और आकड़ा दूँगा, जो जुरूर आप लोगों को अच्छा भी लगेगा, दिल पेस्ट होगा, बिते कुछी वर्षव में, साथ मंदे भारत ट्रेनों ने कुल मिला कर, 23 लाग किलोमेटर का सफर पूरा किया है, ये पृत्वी के 58 चक्कर लगाने के बराबर है, इन ट्रेनों से अब तक, 40 लाग से अधिक यात्री, यात्रा कर चुके हैं, इन ट्रेनों में, यात्रा करने वाले लोगों का जो समय बचता है, वो भी अनवोल है, भाईयों और भहनों, कनेक्टिविटी का स्पीड से, और इन दोनों का, सबका विकात से सीधा समन्ध है, कनेक्टिविटी से जुड़ा इन्फ्रासेक्चर, दो जगों को ही नहीं जोडता, बलकि ये सपनों को हकिकत से भी जोडता है, ये मैनुफेक्चरिंग को मार्केट से जोडता है, टैलेंट को उचित प्लेटफर्म से जोडता है, कनेक्टिविटी अपने साथ विकास की संभावनाओं का विस्तार करती है, यानि यहाँ गती है, जहाँ जहाँ गती है, वहाँ प्रगती है, और जब प्रगती होती है, तो सम्रुद्धी तय है, हमने वो समय भी देखा है, जब हमारे हाँ विकास और आदुनिक कनेक्टिविटी का लाब, बहुत ही कम लोगों को मिलता था, इससे देश में बहुत बड़ी आबादी का समय, सिरफ आने जाने में ट्रांस्पोर्ट में ही खर्च होता था, इससे देश के सामान्य नागरिक का, देश के मद्यमबर का बहुत नुक्षान होता था, आज भारत उस पुरानी सोच को पीछे रखकर आगे बढ़ रहा है, आज के भारत में सब को गती और प्रगती से जोडने के लिए तेजी से काम चल रहा है, बंदे भारत ट्रेन इसका एक बहुत बड़ा सबूत है, प्रतीक है, साथियों, जब इच्छा शक्ती होती है, तो बड़े से बड़े मुश्किल लक्षों को भी पाया जा सकता है, हमने देखा है कि आठ वर्ष पहले तक किस प्रकार भारतिय रेल को लेकर निराशाही देखने सुन्ने को मिलती थी, सुस्तर अप्तार, गंदगी का अंबार, टिकट बुकिंग से जुड़ी शिकायतें, आए दिन होती दुरगटनाएं, देश के लोगों ने मान लिया था कि भारतिय रेल में सुधार असंबव है, अधिकांस लोगों की धारणा है कि आईरवेदिक इलाज स्लो और लंबा होता है और गंभीर रोगों को हैंडल नहीं कर सकता, लेकिन जीवा आईरवेद ने लोगों की सोच को बदल कर रख दिया है, जीवा आईरवेद ने 20 लाग से अधिक पेशेंट्स की परस्नलाइज चिकित्सा की है और 400 से अधिक स्टाप आपकी सिवा में अविलेबल है, यदि आपको लगता है कि आपकी बिमारी ठीक नहीं हो रही है, तो एक बार जीवा आईरवेद में जरूर कॉल करिए, तो अभी तोरंग 88-26-44-44-44 पर कॉल करिए, शहद शुद्ध नहों तो शहीद कर देता है आपकी सिहत को, प्योरिटी के सो से अधिक पेरामिटर्स पर खरा है पतंजली हनी, पतंजली हनी, प्योरिटी की 100% गारिंटी, देश के कई रेल्वे स्टेशन ऐसे हैं, जहां अब आदुनिक होते भारत की तस्वीर नजर आती है, बीते साथ आठ वर्षों में, जो कारिय हमारी सरकार ने सुरू किये हैं, वो अगले साथ आठ साल में, भारती रेल्वे का काया कल्प करने जा रहे हैं, आज टूरिजम को प्रमोट करने के लिए, विश्टा डॉम कोच है, हेरिटेज ट्रेन है, किसानों की उपच को दूर सुदूर के मार्केट तक पहुंचाने के लिए, किसान रेल चलाई गई, माल गाड़ियों के लिए स्पेश्यल फ्रेट कोरिडोर पर तेजी से काम चल रहा है, देश के शहरों में पग्ब्लिक ट्रांस्पोर्ट को बहतर बनाने के लिए, दो दर्जन से अधिक नए शहरों में मेट्रो नेट्वर्क का विस्तार हो रहा है, रीजनल रेपीड ट्रांजिस सिस्टिम जैसे फिचरिस्टिक सिस्टिम पर भी देश में तेजी से काम चल रहा है, भाई और बहनों, तेलांगणा में तो भीते आट वर्षों में रेल्वे को लेकर अभूत पुर्व काम हुआ है, दो हजार चौदा से पहले के आट वर्षों में तेलांगणा में रेल्वे के लिए दो सो पचास करोड रुपिय से भी कम बज़ेट था, जबकि आज ये बज़ेट बढ़कर के तीन हजार करोड रुपिय तक पहुँच चुका है, मेडग जैसे तेलांगणा के अनेक छेत्र पहली बार रेल सिवा से जुड़े हैं, 2014 से पहले के आठ वर्षों में तेलांगणा के में सवा सो किलोमेटर से भी कम नई रेल लाइने बनी थी, जबकि पिछले आठ वर्षों में हमने तेलांगणा में करीब करीब सवा तीन सो किलोमेटर नई रेल लाइन कम्प्लीट की है, बीते आठ वर्षों में तेलांगणा में सवा दो सो से ज़्यादा किलोमेटर ट्रेक मल्टी ट्रेकिंग का काम भी किया गया है, इस दोरां तेलांगणा में रेलवे ट्रेक का बिजली करान तीन गुना से भी ज़्यादा हुआ है, बहुत ही जल्द हम तेलांगणा में सभी ब्राड़गेज रूट्स पर इलेक्ट्रिफिकेशन का काम पूरा करने वाले हैं, साथ क्यों, आज जो वंदे भारत चल रही है, वो एक छोर से आंदर प्रदेश से भी जुड़ी है, आंदर प्रदेश में रेल नेट्वर्क को मजबूत करने के लिए केंद्र सरका निरंतर काम कर रही है, 2014 से पहले के मुकाबले, आज आंदर प्रदेश में कई गुणा तेजी से नई रेल लाइने बिचाई जा रही है, बीते बर्षों में आंदर प्रदेश में साड़े तिन सो किलोमेटर नई रेल लाइन बनाने और लगभग आठ सो किलोमेटर मल्टी ट्रेकिंग का काम पूरा किया गया है, पहले की सरकार के समय आंदर में सालाना साठ किलोमेटर रेल लेट्रेकिंग का इलेक्टिफिकेशन होता था, जब ये रप्तार भी बढ़कर के सालाना दो सो बीस किलोमेटर से ज़्यादा हो गई है, लोगों के लिए केंदर सरकार के ये प्रयास, इज अब लिविंग भी उत्तर उत्तर बढ़ा रहे हैं और इज अब डूइंग बिजिनेस में भी बृद्धी होती हैं, गती और प्रगती का ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा, इसी विस्वास के साथ तेलंगणा और आंधर प्रदेश को बंदे भारत एक्ष्प्रेस टेंग की फिर एक बार बहुत बहुत बधाई देता हूँ, याक्त्रियों को शुपकामनाई देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद, प्रधानमंतरी नेंदर मोदी तेलंगाना और आंधर प्रदेश को बधाई देते हूए, अब भारती रेल में यात्रा करना एक सुख़ा दनभव है, निराशा के दौर से भारती रेल काफी आगे निकल चुकी है, और जहां तक आजकल की सरकार की बात है तेलंगाना और आंदर प्रदेश में रेलवे को लेकर बड़ा विकास किया गया है प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी तेलंगाना आंदर प्रदेश के बीच चलने वाली आठवी बंदे भारत ट्रेन को हरी जंडी दिखाते हुए तस्वीरों में दिखाई पड़ रहे हैं आंद्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों को ही एक सौगाज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोटी ने दी है वीडियो कॉंफेंसिंग के जरीए ट्रेन को प्रधान मंत्री ने हरी जंडी दिखा कर रवाना कर दिया है सिकंदराबाद और विशाखा पत्मन के बीच वंदे भारत ट्रेन चलेगी करीब 700 किलोमेटर की दूरी तै करेगी वंदे भारत एक्सप्रेस ये आठवी वंदे भारत है दो तस्वीरे आप देख रहे हैं एक में वंदे भारत ट्रेन से छूटती होई हरी जंडी दिखाए जाने के बाद प्रधान मंत्री द्वारा दोसीरी तरफ प्रधान मंत्री हरी जंडी दिखा रहे हैं स्प्रेन को देश को आठवी वंदे भारत ट्रेन मिली है और जैसा प्रधान मंत्री ने कहा पिछले 15 दिनों के अंदर ही दो वंदे भारत ट्रेन देश को मिली है तो रेलवे के मामले में रेलवे के लिहास से यात्रियों के सुधाओं के लिहास से यात्रियों को मिलने वाली बेहतर ट्रे सिकंद्राबाद से विशाखा पत्नम के बीच ये वंदे भारत ट्रेन चलेगी वीडियो कॉंफरेंसिंग के जरीए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्रेन को रवाना किया है और ये ट्रेन की तस्वीरें आप देख पा रहे हैं रमाना होती ट्रेन की तस्वीरें जो की सिकंद्राबाद से विशाखा पत्नम जाएगी आंदर प्रधेश और तिलंगाना को एक नई ट्रेन के जरीए कनेक्टिविटी मिलेगी स्टेट अफ दा आर्ट ट्रेन है ये और इसकी कनेक्टिविटी के चलते परेटकों को बहुत लाब होगा यात्रियों को बहुत लाब होगा बेहतर सुविधाओं के साथ लैस ये ट्रेन यात्रियों को एक अलग तरीके का अनुभाव देगी कि आठी बंदे भारत ट्रेन तुल्यंगान वारांद तुदेश को पधान मंतर युरेंद्र मोदी की सौगात ट्रेन स्टेशन से निकल चुकी है और विशाखा पत्सन तक जा रही है